राजन शाही के सीरियल अनुपमा ने कई कलाकारों को रातों रात स्टार बनाया है। इस शो ने रूपाली गांगुली, गौरव खन्ना और सुधांशु पांडे जैसे कलाकारों को इंडस्ट्री में असली पहचान दिलाई है। ये स्टार्स सालों से टीवी और बॉलीवुड में काम कर रहे थे, लेकिन पहचान इन एक्टर्स को अनुपमा से मिली। इस शो को राजन शाही लंबी चौड़ी स्टार कास्ट लेकर चलाते हैं। ऐसे में कलाकारों का आना जाना लगा रहता है। आज हम आपको उन एक्टर्स के बारे में बताते हैं जिन्होंने इस शो को अलविदा कह दिया है और अब उनके हाथ एक से एक बढ़कर प्रोजेक्ट लगे हैं। सुधांशु पांडे। टीवी सीरियल अनुपमा में सुधांशु पांडे ने वनराज शाह का रोल निभाया था, जिसे फैंस ने खूब पसंद किया। सुधांशु शो छोड़ चुके हैं और अब वह बैंड ऑफ बॉयज का हिस्सा बन चुके हैं। बता दें, सुधांशु को बिग बॉस और करण जौहर के शो का ऑफर मिल चुका है। गौरव शर्मा। गौरव शर्मा ने सीरियल में तोशु का रोल निभाया था। फैंस को सीरियल का नया तोशु काफी पसंद आया और चंद दिनों में ही वो छा गए। लीप के बाद गौरव शर्मा शो छोड़ चुके हैं। अब गौरव के हाथ एक नया शो लग चुका है। पारस कलनावत। पारस कलनावत भी इस लिस्ट में है, जिन्हें अनुपमा से जुड़कर काफी नाम मिला, लेकिन वह शो से अलग हो चुके हैं। अब पारस कुंडली भाग्य में लीड रोल निभा रहे हैं। इससे पहले वह झलक दिखला जा टेन में नजर आए थे। सागर पारेख। सागर पारेख के हाथ भी अनुपमा छोड़ते ही शानदार शो लगा था। वह इस सीरियल में समर के रोल में दिखे थे। इस शो को छोड़ने के बाद सागर झलक दिखला जा के अगले सीजन का हिस्सा बने थे। मुस्कान बामने। मुस्कान बामने सीरियल अनुपमा में सबसे पहले पाखी के रोल में दिखी थी। मुस्कान शो छोड़ने के बाद कुछ समय ब्रेक पर रही और फिर वह सीधा बिग बॉस के स्टेज पर नजर आई। मुस्कान बामने बिग बॉस 18 में बतौर कंटेस्टेंट नजर आ रही हैं। आशीष मेहरोत्रा। आशीष मेहरोत्रा सीरियल अनुपमा में सबसे पहले तोशु के रोल में दिखे। शो को वह कुछ समय पहले ही छोड़ चुके हैं, जिसके बाद वह रियलिटी शो खतरों के खिलाड़ी में दिखे। श्लेषा सावंत। श्लेषा सावंत सीरियल अनुपमा में निगेटिव रोल में दिखी, लेकिन एक्ट्रेस सेट पर काफ़ी मस्ती करती थीं। श्लेषा अब नए शो में लीड रोल निभा रही हैं। नए शो के सेट से वह ढेर सारी तस्वीरें और वीडियोज शेयर करती रहती हैं। इस अपडेट पर आपका क्या कहना है, कमेंट कर हमें जरूर बताएं। बॉलीवुड और एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए देखते रहिए ABV एंटरटेनमेंट।